Today we are going to discuss about the Woodward Fieser rule for conjugated dienes, trienes और polyenes. आज इस लेक्चर में हम देखते हैं कि हम Lambda मैक्स किसी भी conjugated Dienes का Lambda मैक्स को कैसे कैलकुलेट किया जाए। कोई भी हमारे पास कोई कॉन्जुगेटेड सिस्टम है तो वहाँ हम, हमें जो Lambda मैक्स है वो किस बेसिस पे हम उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसके लिए कुछ बेसिक वैल्यूज होंगी या जिसे हम पेरेंट्स वैल्यू कहते हैं, वो हमें याद रखनी पड़ती है इसके लिए to calculate the lambda max. तो आप देखते हैं इसमें हमें कौन-कौन से रूल्स हैं Woodward Fieser रूल्स के, जिससे कि हम Lambda मैक्स को किसी भी डाइंस के लिए, conjugated Dienes के लिए हम उसमें Lambda मैक्स को कैलकुलेट कर सकें। तो जो फर्स्ट रूल है that is for alicyclic dienes और dienes containing in open chain system. तो कोई अगर हमारे पास ओपन चेन सिस्टम है तो हमें वहां पर बेसिक यूनिट लेनी होगी, वो होगी ब्यूटा वन थ्री डाइन की। तो ये हमारे सामने है ब्यूटा वन थ्री डाइन, यानी जो ब्यूटा वन थ्री डाइन है या ब्यूटा डाइन है उसकी जो बेसिक वैल्यू है, यानी जो एब्जॉर्प्शन है, जो Lambda मैक्स होता है ब्यूटा वन थ्री डाइन का, उसका जो एब्जॉर्प्शन है वो that is 217। तो that is the basic value. तो कोई भी हमारे पास ओपन सिस्टम है तो वहां हमारे को ब्यूटा वन थ्री डाइन देखना है और उसकी बेसिक वैल्यू हमारे को उसमें ऐड करनी होती है। तो हम क्या लेंगे, 217 nanometre for the buta one three diene. अच्छा, अब ये जो ब्यूटा वन थ्री डाइन है that is in two forms, one is the transoid and another one is, is in the cisoid form. Because यहाँ पर इस बॉन्ड के, because this is sigma bond, तो यहाँ जो फ्री रोटेशन पॉसिबल है तो it may exist in transoid और it may exist in cisoid form. तो mostly it remain in the transoid form क्योंकि ये स्टेबल फॉर्म के अंदर होता है। तो ये इसकी जो बेसिक वैल्यू हो जाएगी वो होगी 217। तो हमारे को अगर कोई ओपन सिस्टम दिया हुआ है किसी प्रॉब्लम के अंदर और वहां हमें Lambda मैक्स कैलकुलेट करना है, then we have to use this basic value for buta one three diene या ब्यूटाडाइन को, उसको हमें वहां देखना पड़ेगा और उसके बाद फिर उससे जो भी एक्सटेंशन है या वो जो भी उससे लगा हुआ है then we have to see later on. Next है उसमें that is homo annular conjugated double bond, यानी जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, जो डबल बॉन्ड सिस्टम है वो एक ही रिंग के अंदर हो। सपोज देखो यहाँ पर हमारे पास दो रिंग है, suppose this is ring one A और this is ring B. अब यहाँ पर जो alternate double bond and single bond है या कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड है वो एक ही रिंग के अंदर प्रेजेंट है। जैसे इस वाले के अंदर भी suppose this is ring A and this is ring B, तो यहाँ पर भी जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है वो कहाँ पर है, वो एक ही रिंग के अंदर है। तो इसमें यहाँ आप देखोगे कि ये कौन से फॉर्म के अंदर है, ये सिसॉइड फॉर्म के अंदर है, ये सिसॉइड फॉर्म के अंदर यहाँ पर हमें दिख रहा है। तो सिसॉइड फॉर्म का मतलब है कि जो uh, it is present in homoannular, means it is present in the same ring. अगर ये जो डबल बॉन्ड है वो एक ही रिंग में है तो हम उसे कहेंगे होमो एनुलर कॉन्जुगेटेड सिस्टम या कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड्स। तो इसकी जो बेसिक वैल्यू हमें लेनी होती है वो लेनी होती है 253। तो this is the basic value for homoannular conjugated double bond system. Third rule क्या कहता है? थर्ड रूल है कि अगर यहाँ पर देखो, यहाँ ring A and ring B, तो यहाँ पर जो सिस्टम है, यहाँ पर जो कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड है वो कैसे है, वो these are in the form of transoid. यहाँ पर ये ट्रांसॉइड फॉर्म है, इसका मतलब है कि एक डबल बॉन्ड तो एक रिंग में है और जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है वो एक रिंग में ना होकर वो दो रिंग के अंदर हो, तो उसे हम कहते हैं that is known as heteroannular conjugated system. तो यहाँ पर देखो एक जो बॉन्ड है वो एक रिंग में है ए में, और जो दूसरा डबल बॉन्ड है that is found in the ring B. ऐसे ही यहाँ पर है, यहाँ पर भी दो रिंग, दो रिंग एक साथ है, तो एक डबल बॉन्ड है वो एक ए में है और second is in the ring B. तो ये सभी के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पर हमें ट्रांसॉइड फॉर्म ही मिल रहा है। तो ट्रांसॉइड फॉर्म है तो वो हमेशा हेटेरोएनुलर कॉन्जुगेटेड सिस्टम बनाता है और उसकी जो बेसिक वैल्यू है that is 214 nanometre. हमारे को जो वैल्यू याद रखनी है इसकी बेसिक वैल्यू किसके लिए, हेटेरोएनुलर के लिए, वहां पर उसकी जो बेसिक वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी 214। अब ये बेसिक वैल्यू हम देखने के बाद अगर हमारे, हमें पहले जो भी प्रॉब्लम दी गई है तो उसमें हमें पहले ये देखना है कि हमारे पास कौन सा सिस्टम दिया हुआ है, क्या वो हेटेरोएनुलर है, क्या वो होमोएनुलर है या ओपन चेन सिस्टम है। Then हम उसकी basic value lambda max value उसमें ले लेंगे, वो उसकी बेसिक यूनिट हो जाएगी या बेसिक वैल्यू हो जाएगी। अब उसके बाद हमें क्या करना है, हमें कुछ इंक्रीमेंट्स देखने होते हैं। वो इंक्रीमेंट कौन-कौन से होते हैं, let's see. तो first increment for each substituents क्या-क्या हो सकते हैं, वो है एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड। तो कभी भी अगर उस जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, जैसे वो होमोएनुलर हो, हेटेरोएनुलर हो या ओपन चेन सिस्टम हो, वहां अगर एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड हो तो वहां पर हमें जो बेसिक वैल्यू होगी उसमें हमें प्लस फाइव और ऐड कर देना होगा। तो अब सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है क्या चीज। तो let's see, ये हमारे पास दो रिंग है, ring A and ring B. तो यहाँ आप देखोगे कि जो ये वाला डबल बॉन्ड है, this double bond, ये जो येलो के अंदर डबल बॉन्ड है, this is exocyclic to ring A, ये एक्सोसाइक्लिक है टू रिंग है। तो ये वाला जो डबल बॉन्ड है, this, this double bond, it is not a exocyclic for the ring B. हमें एक्सोसाइक्लिक का मतलब क्या है कि सपोज हमारे पास कोई रिंग है तो उससे जो डबल बॉन्ड है that is directly attached with the that ring. तो अगर ऐसा कोई भी डबल बॉन्ड हो जो उस रिंग से डायरेक्टली कनेक्ट हो तो उसको हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे एक्सोसाइक्लिक। लेकिन अगर वो डायरेक्टली कनेक्ट नहीं है, सपोज वो इस तरीके से है या एक छोड़कर तो वो दूर है, यानी वो डबल बॉन्ड उस रिंग से डायरेक्टली कनेक्ट ना हो, तो these will not be a exocyclic double bond. तो जैसे इस वाले एग्जांपल में हमारे को क्या दिख रहा है कि ये वाला जो येलो से है वो एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है रिंग ए का, जबकि ये वाला डबल बॉन्ड रिंग बी का एक्सोसाइक्लिक नहीं है। तो यहाँ पर कितना एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है, दैट इज 1। तो हम क्या करेंगे, क्योंकि एक तो यहाँ पर देखो this is in transoid form, यानी हमारा जो बेसिक वैल्यू लेनी पड़ेगी वो किसकी लेनी पड़ेगी, वो हेटेरोसाइक्लिक की लेनी पड़ेगी, हेटेरोएनुलर साइक्लिक सिस्टम की लेनी पड़ेगी, दैट इज 214। उसमें हमें क्या ऐड करना पड़ेगा, plus five for exocyclic double bond. अब इस केस के अंदर देखते हैं, यहाँ पर भी हमारे पास दो रिंग है, तो यहाँ पर भी ये ट्रांसॉइड फॉर्म है, यानी ये हेटेरोएनुलर सिस्टम है हमारे पास। अब यहाँ देखो रिंग ए का, तो रिंग ए का ये exactly this is the exocyclic double bond. ये क्या दिख रहा है हमारे को, एग्जैक्टली एक्सोसाइक्लिक है रिंग ए का, जबकि ये वाला जो बॉन्ड है ये एक्सोसाइक्लिक हो गया रिंग बी का। यानी ऐसा कोई सा भी बॉन्ड, ऐसा डबल बॉन्ड जो रिंग से डायरेक्टली कनेक्ट हो उसको हम क्या कहेंगे, एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड। तो इस वाले केस के अंदर रिंग ए का भी एक्सोसाइक्लिक है यहाँ पर और रिंग बी का भी यहाँ पर एक एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड दिख रहा है। तो यहाँ पर कितने एक्सोसाइक्लिक हो गए, यहाँ पर 2 एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। तो हम दो, अगर यहाँ पर एक्सोसाइक्लिक है तो हम बेसिक वैल्यू के अंदर, because it is again heteroannular, तो इसमें हम कितना ऐड कर देंगे, हम इसमें 10 ऐड कर देंगे, 5 for each exocyclic double bond. तो पहला जो एक्सटेंशन हो सकता है वो है अगर वहां पर कोई एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है then we have to add plus five in that case. अब चलते हैं दूसरा इंक्रीमेंट क्या हो सकता है कि अगर वहां कोई एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट लगा हुआ हो, कोई आर ग्रुप लगा हुआ हो, किसी रिंग से आर ग्रुप लगा हुआ या ओपन चेन से कोई आर ग्रुप लगा हुआ हो या रिंग रेसिड्यूज हो। अभी हम इसको आगे प्रॉब्लम्स में भी देखेंगे कि रिंग रेसिड्यूज क्या होती हैं और एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट्स क्या होते हैं, तो उसका भी हमारे को क्या ऐड करना है, उसमें भी हमें प्लस फाइव ऐड करना है। देन थर्ड एक्सटेंशन हो सकता है कि अगर वहाँ जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है वो एक्सटेंड हो रहा हो, देन ईच एक्सटेंशन के लिए उसमें हमें प्लस थर्टी ऐड करना पड़ेगा। यानी जो भी हमारा हेटेरोएनुलर हो या होमोएनुलर हो या ओपन चेन सिस्टम है, तो वहां पर हमें ओपन चेन में भी ब्यूटाडाइन हमें देखना है होमोएनुलर और हेटेरोएनुलर में भी हमें वो देखना है। लेकिन अगर उसके साथ कॉन्जुगेशन भी एक्सटेंड हो रहा हो, फर्दर एक्सटेंशन हो कॉन्जुगेशन का, तो हर एक एक्सटेंशन का, ईच एक्सटेंशन उसमें हमें प्लस थर्टी और ऐड करना है इन द बेसिक वैल्यू। तो ये एक्सटेंशंस हमें ध्यान में रखने हैं जब हम कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे बाय Woodward Fieser rule, जिसके भी हमें Lambda मैक्स कैलकुलेट करना है, then these three increment should be in mind. तो हमें इन सबको उसमें ऐड करना पड़ेगा अगर वो प्रेजेंट है तो। कुछ ऑक्सोक्रोम और होते हैं जो Lambda मैक्स को इंक्रीज करते हैं। जो ऑक्सोक्रोम है they are used, अगर वो अटैच्ड हैं तो ये क्या करते हैं, ये भी Lambda मैक्स को इंक्रीज करते हैं। तो अगर सपोज उसमें ओ आर है कोई, अगर कहीं लगा हुआ है सिस्टम के साथ, तो वहां पर कॉन्जुगेटेड सिस्टम के साथ, तो then we have to add plus six. अगर वहां पर कोई एस आर ग्रुप लगा हुआ है तो हमें उसमें प्लस थर्टी और ऐड करना होगा। अगर उसमें कुछ हेलोजन लगे हुए हैं तो वहां पर भी हमें प्लस फाइव ऐड करना पड़ा है पड़ेगा। और अगर हमारे पास कोई डायअल्काइल अमाइन है then we have to add plus sixty in the basic value. तो ये अगर ऑक्सोक्रोम उस कॉन्जुगेटेड सिस्टम में लगे हुए हैं then we have to add according to their, uh, कौन सा उसमें ऑक्सोक्रोम वहां पर लगा हुआ है। तो ये हमारे को भी ध्यान में रखना पड़ेगा, अगर उसमें ऑक्सोक्रोम है then only we have to add these values. Now by using all these rules, ये जितने भी हमने यहाँ पर बेसिक वैल्यू देखे हैं और इंक्रीमेंट देखे हैं, अब इनसे कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं जिससे कि हमारा का हमें ये Woodward Fieser rule और अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो so let's, uh, start with this problem. ये एक हमारे पास एक सिस्टम है, कॉन्जुगेटेड सिस्टम यहाँ पर हमारे को दिखाई दे रहा है। तो हमें इसमें क्या करना है, we have to calculate the lambda max. हमें इस सिस्टम का ये जो प्रॉब्लम है इसका Lambda मैक्स हमें कैलकुलेट करना है। तो आओ देखते हैं इसका जो Lambda मैक्स कितना आता है। तो सबसे पहले यहाँ देखो कि हमें यहाँ पर कौन सा सिस्टम दिखाई दे रहा है। सबसे पहले हमें ये देखना है कि ये सिस्टम कौन सा है। तो it is a heteroannular conjugated system. यहाँ देखो क्योंकि यहाँ ट्रांसॉइड फॉर्म दिख रहा है, तो suppose this is ring A and this is ring B. तो यहाँ पर दो रिंग्स हैं और दोनों रिंग में कॉन्जुगेशन फैला हुआ है, तो ए में भी है और बी में भी है। तो ये कौन सा हो गया, this is a heteroannular conjugated system. तो इसकी जो बेसिक वैल्यू आ जाएगी, हम यहाँ इसकी बेसिक वैल्यू ले लेंगे। इसकी जो बेसिक वैल्यू होगी वो किसके लिए होगी, वो हो जाएगी हेटेरोएनुलर की, एंड that is 214 nanometre. तो वो हम ले लेंगे इसमें 214 नैनोमीटर इसकी बेसिक वैल्यू। अब देखते हैं तो हमारा जो अब सिस्टम है, कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, वो ये है। This is the conjugated system that is expand in two rings, दो रिंग के अंदर हमें दिखाई दे रहा है। अब देखते हैं कि इसमें और क्या चीज हो सकता है। यहाँ हम देखेंगे कि यहाँ रिंग रेसिड्यूज कितने हैं।
तो रिंग रेसिड्यूज क्या होते हैं, ये जो सिस्टम है यहाँ से और यहाँ तक, इससे जो आगे रिंग को आगे इंक्रीमेंट हो रहा है, जो रिंग आगे जाकर कंप्लीट हो रही है, उनको हम क्या कहते हैं, उन्हें हम रिंग रेसिड्यूज कहते हैं। तो यहाँ ये हो जाएगा एक पहला रिंग रेसिड्यू, क्योंकि ये आगे जाके रिंग को कंप्लीट कर रहा है। अब आगे चलते हैं यहाँ से, तो लेकिन ये रिंग रेसिड्यू नहीं है, इसको अभी हम अभी डिस्कस करते हैं, लेकिन पहले ये एक और रिंग रेसिड्यू हमें दिखाई दे रहा है जो आगे रिंग को कंप्लीट करता है। आगे चलें तो ये भी एक रिंग रेसिड्यू है। तो इस पूरे कॉन्जुगेटेड सिस्टम से हमें क्या दिखाई दे रहा है, हमारे को थ्री रिंग रेसिड्यूज यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ हम ऐड और कर देंगे बेसिक वैल्यू में रिंग रेसिड्यूज, तो रिंग रेसिड्यूज यहाँ पर उसमें बेसिक वैल्यू में ऐड कर देंगे। तो हमारे को कितने रिंग रेसिड्यूज हैं, यहाँ पर थ्री रिंग रेसिड्यूज हैं, और हर रिंग रेसिड्यूज का कितना ऐड करना होता है, प्लस फाइव करना होता है। तो अब टोटल कितना हो जाएगा, that will be the fifty nanometre, और हम बेसिक वैल्यू के अंदर उसमें ऐड कर देंगे। Now this is the, suppose ये है आपका कोई एल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, ये कोई एल्काइल ग्रुप है, तो ये एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट हो गया। This is not a ring residue, this is alkyl substituent. तो एक एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट इस सिस्टम से लगा हुआ है, ये दूर चला गया, ये उस सिस्टम से अटैच नहीं है, तो इसको हम इसको काउंट नहीं करेंगे। केवल ये सिस्टम से यहाँ, ये जो हमारा इस सिस्टम में है कॉन्जुगेटेड सिस्टम में, उससे डायरेक्टली यहाँ अटैच दिखाई दे रहा है। तो एक रिंग, अ, अ, एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट यहाँ और दिखाई दे रहा है, तो हम उसमें ऐड कर देंगे इसका एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट, उसका भी हम क्या करते हैं, उसका भी हम प्लस फाइव ऐड करते हैं। तो यहाँ पर बेसिक वैल्यू के अंदर हम प्लस फाइव और ऐड कर देंगे। अच्छा, यहाँ पर हमें कोई एक्सटेंशन नहीं दिखाई दे रहा कॉन्जुगेशन में, ये केवल इतना ही सिस्टम है, इसमें कोई एक्सटेंशन और नहीं हो रहा कहीं डबल बॉन्ड का, जो इस, अ, यहाँ पर हमारे को नहीं दिखाई दे रहा, तो यहाँ एक्सटेंशन नहीं है। लेकिन यहाँ पर क्या एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है वो देखते हैं हम। तो यहाँ रिंग ए का ये एक्सोसाइक्लिक बॉन्ड हमारे को डेफिनेटली दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर एक एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड ये जो है वो किसका है, वो रिंग ए का एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड दिखाई दे रहा है, जबकि ये वाला जो बॉन्ड है डबल बॉन्ड वो बी का एक्सोसाइक्लिक नहीं है। तो इसका मतलब इसमें केवल एक ही एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है, तो हम उसमें और ऐड कर देंगे फॉर एक्सोसाइक्लिक। यहाँ हम एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड का और इसके अंदर इंक्रीमेंट लगा देंगे, और एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड का इंक्रीमेंट कितना होता है, that is again the five. तो हम इसमें फाइव को भी ऐड कर देंगे। इसके अलावा इसमें और कुछ नहीं है, तो यहाँ हम इनको टोटल कर लेंगे जिससे कि इसकी वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी।
So the lambda max for this problem is come out to be 239। जब हम सबको ऐड कर देंगे तो the value is 239 nanometre. तो ये वाला जो कंपाउंड है वो एब्जॉर्प्शन कितने पे दिखाएगा Lambda मैक्स का, वो दिखाएगा 239 नैनोमीटर पर। तो ये हमारा प्रॉब्लम फर्स्ट है। अब चलते हैं दूसरी प्रॉब्लम की तरफ। यहाँ पर देखते हैं इसमें Lambda मैक्स कितना आना चाहिए। तो ये है हमारी नेक्स्ट प्रॉब्लम, एग्जांपल नंबर 2। अब यहाँ देखें तो इसके अंदर यहाँ हमारे को क्या दिखाई दे रहा है कि अगर हम ring A, ring B and ring C यहाँ देखें तो यहाँ पर जो कॉन्जुगेशन है वो तीनों रिंग में फैला हुआ है। यहाँ पर कॉन्जुगेटेड सिस्टम तीनों रिंग के अंदर दिखाई दे रहा है। तो अगर हम ए और बी का ये डबल बॉन्ड्स को अगर देखें तो ये हो जाएगा हेटेरो एनुलर। अगर बी में बात करें हम तो दोनों डबल जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है वो दो बी ए के रिंग के अंदर है तो ये हो जाएगा होमो एनुलर। और अगर बी और सी की बात करें तो अगेन we found कि it is a hetero annular conjugated system दिखाई दे रहा है। तो अगर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो जहां हेटेरो एनुलर भी हो और जहां होमो एनुलर भी हो, तो वहां हमारे को क्या ध्यान में रखना है कि हम जो बेसिक वैल्यू लेंगे, जो हम बेसिक वैल्यू या, अ, जो पेरेंट वैल्यू यूज करेंगे वो करेंगे होमो एनुलर की। तो यहाँ ध्यान में रखना है कि अगर हेटेरो एनुलर भी है और होमो एनुलर भी दिखाई दे तो हमें जो पेरेंट वैल्यू लेनी होगी, जो पेरेंट वैल्यू आएगी वो किसकी लेंगे हम यहाँ पर, वो लेंगे होमो एनुलर की। तो ये ध्यान में रखने की बात है यहाँ पर कि हमें यूज कौन सी करनी होगी, वो है होमो एनुलर की वैल्यू यूज करनी पड़ेगी। तो हम इसको में लिख लेंगे, इसकी जो बेसिक वैल्यू होती है होमो एनुलर की that is 253 nanometre. तो हम इसमें 253 इसकी बेसिक वैल्यू ले लेंगे। अब चलते हैं तो यानी ये हमारा ये जो रिंग बी के अंदर है ये क्या हो जाएगा, ये हमारा होगा होमो एनुलर जिसकी हमने बेसिक वैल्यू ले ली है 253 नैनोमीटर। अब चलते हैं एक्सटेंशन देखते हैं हम यहाँ पर। तो देखो क्योंकि यहाँ बी के अंदर ही होमो एनुलर हमने बेसिक वैल्यू ले ली है, लेकिन जो कॉन्जुगेशन है वो तो ए में भी फैला हुआ है और वो सी के अंदर भी हमारे को रिंग के अंदर दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब यहाँ एक्सटेंशन तो है, वो कॉन्जुगेशन का एक्सटेंशन हमारे को दिखाई दे रहा है। तो वो एक्सटेंशन कहाँ है, तो अगर इस पॉइंट से, because हमारा जो, अ, कॉन्जुगेटेड सिस्टम है होमो एनुलर का वो ये है, यहाँ से और यहाँ तक का, लेकिन एक्सटेंड हो रहा है तो single bond and double bond, तो यानी कॉन्जुगेशन बढ़ रहा है। तो ये जाकर इस पॉइंट तक हो गया एक साइड में, और दूसरी साइड में रिंग सी में भी ये फैला हुआ है। तो अब जो हमारा जो पूरा सिस्टम है जिसको हमें ऑब्जर्व करना है वो इस पॉइंट से लेकर और वो इस पॉइंट तक है। तो अब यहाँ पर हमारे को दो एक्सटेंशन हो गए, यहाँ पर एक चल रहा है रिंग ए के अंदर और एक चला गया रिंग सी के अंदर, तो यहाँ पर दो एक्सटेंशन है, तो हम उसको ऐड कर देंगे। तो यहाँ हम लिख लेते हैं वो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, double bond extension, double bond extending conjugation. तो वो अभी हम इसमें ऐड कर देंगे, डबल बॉन्ड एक्सटेंडिंग कॉन्जुगेशन। वो हमारे पास यहाँ पर कितने दिखाई दे रहे हैं, वो हैं दो, और हर एक कॉन्जुगेटेड, अ, एक्सटेंशन का कितना होता है, प्लस थर्टी करना होता है। तो हमें क्या करना है, टू इंटू थर्टी हो जाएगा, यानी सिक्सटी, और हम इसमें जो बेसिक वैल्यू है उसमें ऐड कर देंगे। तो हमारा फर्स्ट हो जाएगा पेरेंट वैल्यू ले ली हमने, उसके बाद हमने देख ली भाई इसमें एक्सटेंशन कितना है, यहाँ तो दो एक्सटेंशन है तो, अ, थर्टी का डबल हो जाएगा, that is sixty. Now अब देखिए यहाँ पर रिंग रेसिड्यूज कितने हमारे को दिखाई दे रहे हैं। तो रिंग रेसिड्यूज देखो, क्योंकि अब हमारा जो इस पॉइंट से लेकर और इस पॉइंट तक हो गया, तो इससे जो भी रिंग रेसिड्यूज होंगे या एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट्स होंगे वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो पहला यहाँ पर है ए रिंग में इसके साथ, क्योंकि आगे जाके रिंग को कंप्लीट कर रहा है। अब यहाँ चले तो इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे एक और रिंग रेसिड्यू है जो आगे रिंग को कंप्लीट कर रहा है। फिर चलें यहाँ पर इस पॉइंट पे, तो यहाँ पर भी एक रिंग, अ, रेसिड्यू हमारे को दिखाई दे रहा है। फिर चलें इस पॉइंट पे तो यहाँ पर भी एक रिंग रेसिड्यूज दिखाई दे रहा है। फिर चलें इस पॉइंट पे तो यहाँ पर भी एक रिंग रेसिड्यू दिखाई दे रहा है। तो ओवरऑल कितने हमारे को रिंग रेसिड्यूज इसमें दिखाई दे रहे हैं इस एग्जांपल, तो one two three four and five. तो there are five ring residues present in this example. तो हम उसको ऐड कर लेंगे। तो यहाँ रिंग रेसिड्यूज कितने हो गए, रिंग रेसिड्यूज वो कितने हो गए हैं, वो है फाइव। और हर रिंग रेसिड्यू का हमें प्लस फाइव ऐड करना होता है, तो ये हो जाएगा टोटल ट्वेंटी फाइव, यानी ट्वेंटी फाइव हम बेसिक वैल्यू में हमें और ऐड करना पड़ेगा। अब चलें एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड को देखते हैं कि यहाँ पर एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड कितने हैं। अब इनको देखते हैं रिंग ए का। देखो यहाँ रिंग ए है, तो रिंग ए से आप देखोगे कि ये जो है आपको बी के अंदर, यहाँ जो है ये रिंग ए का डबल एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड है। This is exocyclic double bond for ring A. Okay, अब चलें रिंग बी में देखें, तो रिंग बी में देखो यहाँ ऊपर दिखाई देगा आपको एक डबल बॉन्ड, ये जो है This double bond, this is again exocyclic, this is again exocyclic किसका, रिंग बी का। अब चले रिंग सी में, तो ये again this is the exocyclic double bond for ring C. तो यहाँ ये तीसरा भी एक एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड हमारे को दिखाई दे रहा है इसके अंदर। तो यहाँ रिंग ए का भी है ये वाला, बी का भी है this one, सी का भी है ये वाला। तो यहाँ पर कितने, अ, प्रेजेंट हैं यहाँ पर एक्सोसाइक्लिक, यहाँ पर तीन एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड हैं। तो एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड उसकी वैल्यू हम लिख देंगे यहाँ पर, एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड्स प्रेजेंट है यहाँ पर। तो और हर एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड का कितना, अगेन फाइव होता है, लेकिन यहाँ पर कितने एक्सोसाइक्लिक हैं, थ्री, तो थ्री इंटू फाइव हो जाएगा, that will be the fifteen nanometre. यहाँ कोई भी एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट नहीं लगा हुआ इस सिस्टम से। देखो ये जो है ये उस सिस्टम से डायरेक्टली कनेक्ट नहीं है, तो इनको हम नहीं मानेंगे कि ये कोई भी एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट है। बाकी इसमें और कुछ नहीं है, कोई ऑक्सोक्रोम नहीं है, नथिंग। तो हम, हम इनमें क्या कर देंगे, इन सबको ऐड कर देंगे, तो इससे हमारी Lambda मैक्स वैल्यू यहाँ निकल के आ जाएगी फॉर this example. And जब हम इसको टोटल करेंगे तो the, uh, value will be that is 353 nanometer. So this is the absorption that is around 353 for this example. तो यहाँ पर ये इतने पे एब्सॉर्ब करेगा और उसका Lambda मैक्स आएगा 353 नैनोमीटर। नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, ये है एक हमारा ओपन चेन सिस्टम का। यहाँ पर क्या है, open chain system is present. तो यहाँ देखते हैं, तो, अ, this is butadiene system. ये हमारे पास क्या दिख रहा है हमारे को, ब्यूटाडाइन सिस्टम है। देखो यहाँ पर ये जो है this is the butadiene system present, लेकिन ये ओपन चेन में है, तो हम इसकी बेसिक वैल्यू ले लेंगे। बेसिक वैल्यू, बेसिक वैल्यू इसकी कितनी आ जाएगी, पेरेंट वैल्यू कितनी आ जाएगी, वो होती है ओपन चेन के लिए 217 नैनोमीटर। तो वो हमने इसकी बेसिक वैल्यू ले ली। अब चलते हैं इसमें, देखो यहाँ पर ये दो सी एच थ्री लगे हुए हैं सिस्टम से, यहाँ पर दो सी एच थ्री दिखाई दे रहे हैं जो इस सिस्टम से अटैच डायरेक्टली है। तो एक ये हो गया और एक इस सिस्टम से अटैच्ड है। तो यहाँ पर क्या है, इनको हम क्या कहेंगे, these are alkyl substituents. तो ये क्या है, एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट्स लगे हुए हैं। और हर एल्काइल सब्स्टिट्यूएंट का कितना होता है, फाइव, और यहाँ पर कितने हैं, दो, तो यहाँ पर two into five that will be ten. हम इसमें और ऐड कर देंगे इन the basic value.
अब यहाँ एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड भी है क्या, लेट्स चेक। देखो ये हमारी रिंग है, suppose this is the ring, और ये जो डबल बॉन्ड है, ये जो डबल बॉन्ड है this is exactly the exocyclic. ये कित-, ये एक्सोसाइक्लिक हो गया बट, तो ये है हमारा एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड। तो यहाँ पर एक एक्सोसाइक्लिक डबल बॉन्ड भी प्रेजेंट है, तो उसका भी हम ऐड कर देंगे। तो exocyclic double bond, exocyclic double bond की वैल्यू हम यहाँ पर ऐड कर देंगे and that is plus five, तो यहाँ पर प्लस फाइव और ऐड हो जाएगा। अब देखें इस सिस्टम से ये रिंग है तो कहीं ना कहीं इसमें रिंग रेसिड्यू भी कहलाएगा, तो ये हो गया इसका एक रिंग रेसिड्यू, ये हो गया इसका दूसरा रिंग रेसिड्यू। तो यहाँ पर दो रिंग रेसिड्यू भी प्रेजेंट हैं, तो रिंग रेसिड्यू की वैल्यू भी हम इसमें ऐड कर देंगे। सो रिंग रेसिड्यू, हर रिंग रेसिड्यू का अगेन फाइव होता है, यहाँ पर टू है तो two into five that is ten nanometre, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पर कोई एक्सटेंशन नहीं है, ना कोई ऑक्सोक्रोम है, तो ये ही हमारा कंप्लीट इसका Lambda मैक्स हो जाएगा। तो जब हम इसको टोटल करेंगे then lambda max will be equals to 242 for this example nanometer. So by using all this Woodward Fieser rule, we can calculate the lambda max of any given problem by using these, uh, basic units. तो हमें इन सभी basic units का ध्यान में रख के we can calculate the lambda max of any problem.